Hello friends, welcome back to my channel fun fusion with Indu. आज हम बना रहे हैं एक ऐसी रेसिपी जो हम घर पर ही बहुत कम सामान से और बहुत ही कम खर्च में घर पर ही बनाएँगे। सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट से बनने वाला Condensed Milk. आप अगर इसे मार्केट से लेने जाएँगे तो आपको काफ़ी महँगा पड़ेगा। इस फेस्टिव सीज़न में इससे आप ढेरों तरह की मिठाइयाँ बना सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले गैस पर रखेंगे एक भारी तले का बर्तन, जिससे दूध जलेगा नहीं। ध्यान रखें कि बर्तन थोड़ा फैला हुआ हो। अब इसमें डालेंगे आधा लीटर फुल क्रीम दूध। दूध यहाँ मैंने कच्चा ही लिया है, क्योंकि वैसे भी हमें दूध में एक बॉयल लाना है, तभी हमारी रेसिपी बनना स्टार्ट होगी। आप चाहें तो बॉयल दूध भी ले सकते हैं। अब हमें दूध में एक बॉयल आने देना है। जब दूध में एक बॉयल आ जाए तो अब हम इसमें डालेंगे 200 ग्राम चीनी। चीनी डालने के बाद दूध को लगातार चलाते रहना है। दूध में चीनी डालने के बाद जब चीनी मेल्ट होगी तब दूध थोड़ा पतला हो जाएगा। हमें दूध को तब भी लगातार चलाते रहना है। थोड़ी देर बाद दूध का कलर चेंज होने लगेगा। देखिए, जैसे जैसे चीनी कैरेमलाइज होगी तब दूध में कुछ इस तरह से बबल्स बनने लगेंगे और दूध का कलर भी येलो होना शुरू हो जाएगा। देखिए, कुछ इस तरह से दूध अब थोड़ा गाढ़ा हो चुका है। दूध को हमें बस इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा। बस इसी टाइम पर गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और गैस की फ्लेम ऑफ होने के बाद इसमें डालेंगे वन पिंच खाने वाला सोडा। सोडा हमें गैस की फ्लेम ऑफ करने के बाद ही डालना है, नहीं तो दूध का कलर रेड हो जाएगा और Condensed Milk ख़राब हो जाएगा। अब सोडा डालने के बाद इसमें कुछ इस तरह से झाग से बन जाएँगे, पर ये थोड़ी देर में ठीक हो जाएँगे। अब इसे ठंडा करके एक बार मिक्सिंग जार में चर्न कर लेंगे। तो लीजिए, तैयार है बहुत कम सामान से इतना सस्ते में और इतना ढेर सारा Condensed Milk. इसे आप 20 से 25 दिन आराम से फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। इसे आप केक बनाने में और ढेर सारी मिठाइयाँ बनाने में यूज़ कर सकते हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएँ और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। आप मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है।